Good morning everyone. आज हम लोग question number twelfth income from salaries का डिस्कस करेंगे। जैसे कि आपको पहले बताया था कि एम्प्लॉयर जो भी फैसिलिटीज़ एम्प्लॉय को प्रोवाइड करता है उसका वैल्यूएशन करना होता है और उस वैल्यू को income from salaries के कैलकुलेशन में इंक्लूड किया जाता है। मींस जो भी आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही है उसका वैल्यूएशन किया जाएगा और उस वैल्यू वैल्यूएशन करने के बाद उस वैल्यू को Salaries में इंक्लूड किया जाएगा। तो यहाँ पे गिवन है आपका question number twelfth में company has given a housing loan of rupees five lakh on first October two thousand twenty at the rate of six percent per annum. Six percent पे कंपनी ने लोन प्रोवाइड किया और यहाँ पे गिवन है आपका कि लास्ट में गिवन है rate of interest on housing loan charge by State Bank of India is ten percent per annum. Means State Bank of India से अगर एम्प्लॉय लोन लेता तो उसको टेन परसेंट इंटरेस्ट पे करना होता, जबकि कंपनी ने उसको सिक्स परसेंट की रेट पे लोन को प्रोवाइड किया। इसका मीन्स कंपनी आपको कंसेशनल रेट पे लोन दे रही है और आपको फोर परसेंट का बेनिफिट हो रहा, यानी कंपनी एक तरह से आपको फोर परसेंट की फैसिलिटी दे रही है और जो कि आपकी सैलरी में इंक्लूड किया जाएगा, टैक्सेबल पोर्शन निकाला जाएगा। मीन्स आपको क्योंकि फोर परसेंट का बेनिफिट मिल रहा है ड्यू टू एम्प्लॉयमेंट। तो five lakh into four percent, loan taken date given है फर्स्ट अक्टूबर 2020, मीन्स आपको सिक्स मंथ का इंटरेस्ट कैलकुलेट करना होगा और five lakh into six, sorry, ten minus six, four percent का बेनिफिट मिल रहा। तो five lakh into four by hundred into six by twelve which is rupees ten thousand. तो टैक्सेबल पोर्शन हो जाएगा टेन थाउजेंड और जब income from salaries को कैलकुलेट किया जाएगा तो ये टेन थाउजेंड रुपीज़ आपकी Salaries में इंक्लूड किया जाएगा। Okay bye, have a nice day.